What is Album Sense++ Bundle Album Sense++ Bundle क्या है? आएए देखते हैं इसका पूरा Demo सबसे पहले हमने Software Start किया यह हमारा Software Start हो गया है अब जैसे ही आप नया Album बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले File Menu में जाके New Album पे क्लिक कीजिया यहाँ पे हम एक couple का नाम लिखेंगे temporary हम यहाँ पे demo album बना रहे है demo album select किया theme में हमें default theme रखना है album option में जाके जिस size का album हम बनाना चाहते हैं उस size को हम select कर लेंगे company ने करीब software के साथ 37 sizes दीर हुई जो भी size आप select करना चाहते हैं उसको select करके ok के button को press कर दीजी save path में जाके जहाँ भी आपको अपना album save करना है उसका path दे दीजी यह हमने d drive का path दे दिया है photo folder में जाके original photograph आपके concept folder में पड़े है उस folder को select कर लीजी यहाँ पे हमारे पास demo photos के अंदर wedding नाम का folder है इसको हमने ok कर दिया जैसे हम ok के button को press करेंगे तो automatically हमने जो folder select किया हुआ है वो पूरा का पूरा folder हमारा यहाँ पे photos के option में आ जाएगा यह देखिए हम scroll करके check कर लेते है अब generally क्या होता है कि हम कुभी भी design बनाना चाहते है तो हम यहाँ तो blank page open करते हैं यहाँ कोई ready made PhD open करते हैं यहाँ पे हमें ऐसा कुछ नहीं करना है हम just कुछ photo को select करेंगे यह हमने 6 photo select किये एक और photo select कर लेते हैं यहाँ पे देखिए photos के अंदर यहाँ पे 7 photo का selection आ गया है photo select करके just auto page के button को click करना है software automatically in just the 15 seconds 15 seconds के अंदर आपको एक first class design बना के दे देगा यह आपका design बनना शुरू हो गया है यह आपका design ready हो गया है अब अगर आपको यह design पसंद नहीं आता है आप फिर से auto page के button को click कर दीजे within 15 seconds 15 seconds के अंदर software आपको फिर से एक नया design बना के दे देगा ना आपको कोई psd select करनी है ना कोई blank design बनाना है ना manually photo को attach करना है just photo select करके auto page के button को click करना है अब ऐसा क्यूं हो रहा है company ने software के साथ 37 size दी हुई है और हर size के अंदर company आपको दे रही है एक लाक variations इस page को हम save कर लेते हैं demo one यह हमारा photo save हो गया अब आप सोचिए कि यह photo save हो रहा है तो कौन से format में हो रहा है यह format है jpg और psd आपका बनाया हुआ album page psd और jpg दोनों ही format में save हो रहा है यह देखिए आपने जो select किये हुए photo थे जिसमें से आपका album page बना उसके ओपर green border आ गई जिससे आपको पता चलेगा कि इतने photo मेरे use हो चुके है अब हम दूसरा तरीका देखते हैं यह हमने यहाँ पे 5 photo select किये यह 6 यह 7 यह 8 अब हम auto page की मदद से नहीं बनाना चाहते है तो उसके बिलकुल बाजू में template का option दिया हुआ है जैसे ही आप template पे click करेंगे तो आपने जो art photograph select किये हैं आपको सिर्फ और सिर्फ art photo के ही template दिखाई देंगे जो template आपको पसंद आए उस template को select कर लीजे और ok के बटन को press कर दिजे तो यही आपके select किये हुए photograph की मदद से आपका template की मदद से पूरा का पूरा album page design हो जाएगा यह आपका album page बन गया है अब अगर आप इसके अंदर कुछ modification करना चाहते हैं कुछ editing करना चाहते हैं कुछ composition करना चाहते हैं यह हमने photo को compose करना है यह photo select किया इसको हम यहां से unlock करेंगे photo select करके आप आसानी से यहां से इसको compose कर सकते हैं यह आपका composition हो गया है इसको minor changes करना है तो आप इसको left right move जैसे भी करना है आप कर सकते हैं यह आपका composition हो गया है इसके अलावा अगर किसी photo के उपर आपको कोई special designing वगेरा करनी है या mask रखना है इसके उपर हमें design या frame चेंज करना चाहते हैं यह photo select किया हम photo designer में चलेगे हमें समझो यह design पसंद आती है तो photo designer में करीब 5 category दी हुई है artistic, feather, oval, corner और simple अगर हम कोई simple frame इसके उपर रखना चाहते हैं हम frame select करेंगे और ok के button को press करेंगे यह देखिए simple frame आ गया है तो इस तरह से आप album page बनने के बाद उसको edit भी बहुत ही आसानी से कर सकते हैं अब इस photo में कोई आपको special color tone देना है यहाँ पे हम all correction में चलेगे तो इसके अंदर पूरे color tones दिये हुए है जो भी color tone आपको अच्छा लगता है उसको select कीजिए यह आपके photo के उपर color tone apply हो गया है अब तीसरे photo को देख लेते हैं इसमें अगर हमें कोई mask लगाना है mask gallery में चलेगे तो यहाँ पे हमें बहुत सारे mask दिये हुए है default mask में आपके favorite mask दिखाई देंगे frame mask, designer mask, feather mask, highlight mask, background mask यह हम यहाँ पे एक mask apply करते हैं यह double click किया यह आपका mask apply हो गया अब हमें समझे इसका background change करना है हम यहाँ background के palette में चले जाते है background के palette में background को जाके जैसे ही हमने double click किया आपका background change हो गया double click, change, double click, change अब background के अंदर हमारे पास बहुत सारी category दी हुई है यह category है इसके अंदर अगर आप अपनी खुद की category भी add करना चाहते हैं तो folder में जाके अपना खुद का folder बना के उसके अंदर भी आपके background डाल सकते हैं हमें light background चाहिए हमने light category select कर ली यह सारे light background आ गए है अब इसके अंदर अगर हम कुछ modification या कुछ करना चाहते हैं तो हम यहां पर mask में जाएंगे यहां पर background mask में चले जाते हैं आप background को भी mask लगा के modify कर सकते हैं यह देखिए आपका पूरा का पूरा background modify हो चुका है बिल्कुल ही अलग तरह का background आपके सामने आ गया है इसको भी हम save कर लेते हैं अब इस तरह से आप एक-एक page तो बहुत ही आसानी से बना सकते हैं लेकिन अगर आपको और भी automation की ताकत देखनी है automation क्या है उसकी speed क्या हो सकती है आप batch में चले जाएए batch के अंदर हमारा वो ही same folder open हो गया है अब जितने photo हमारे use हो चुके उनके उपर green border है अब उससे आगे हम चलते हैं यह हमने photo select किये पांच photo हमने select किये यह 6 किये यहाँ पे quick create का button दिया हुआ है जैसे हम quick create करेंगे यहाँ पे row album page एक बन गया इसके बाद हम 7 photo select कर रहे हैं quick create किया यह हमने 8 photo select किये quick create किया यह देखिए हमारे row album page 3 बन चुके है अब हम जैसे ही render के page को click करेंगे तो आपके select किये हुए photo की मदद से उसका individual एक एक page automatically design हो जाएगा और यह भी आपको psd और jpg दोनों ही format में save होके मिलेगा यह हमारे बाद होके लगाँ जाएगा यह हमारा batch process complete हो गया है अब हम इसको close कर देते हैं यहाँ पर जाकर हम देख लेते हैं album pages में कितने page बने हैं हमारे यह सारे के सारे page ready है अब इसमें भी अगर आपको कुछ modification चाहिए आपको change करना है तो इस photo को हमने double click किया अब हमें समझो इसका design पसंद नहीं है तो आप इसके batch के बाजू में एक change page करके option दिया हुआ है उसको जैसे ही आप click करेंगे तो आपके photograph सेम रहेंगे लेकिन आपका design change हो जाएगा अब इसको हम save कर लेते हैं 103 103